दोस्तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे किस तरह से हम हमारे Windows PC या फिट Android Mobile Device को यूस में लेते हुए JPG Picture Format File को PDF File Format पे Convert कर सकते हैं और बो भी बिल्गुल फ्री साथी मैं आपके साथ शेयर करने बाला हूँ Best and latest way इस कम को करने के लिए जैसे कि हम सभी जानते हैं आज के दिन में PDF File Format बहुत ही popular File Format में से एक है लेकिन काई पर उसके अंदर content को डालना हमारे लिए बहुत ही मुश्किल हो जाते हैं तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे offline और online तरीके से JPG File को PDFL में Convert करने के तरीका ताकि हम हमारे privacy के according उसे उसमें ले सके वेल अगर आप और भी जानना चाते हैं तो इस वीडियो को बिन स्किप करते ही बान तक देखते रहिएगा हलो दोस्तों मैं यह उतापोस बॉल आप सभी फिर अबर बहुत स्वारत करता हूँ Tech Tips Express की ओफिशियल YouTube चनल पे अगर आप Windows 10 PC को उसे कर रहे हो फिर आपके लिए Windows 10 पे एक बड़ी आप्शन है जो कि है पिक्चर अप जिसे उसमें लेते हुए हम माल्टिपल पिक्चर्स को एक सिंगल PDF में कनबट कर सकते हैं तो इसके लिए आपको सबसे पहले Windows सार्च बर पे आके सार्च करना है फोटोस फिर सार्च रेजल्ब में से फोटोस अप को उपेन कर लेना है फोटोस अप उपेन हो जाना के बाद इसका जो इंटरफेस है वो आपको कुछ इस तरह देखने को मिलेगा बाई डिफोल्ट आपके Windows सिस्टेम पे Pictures फोल्डर में जितने भी पिक्चर से वो यहापे शो होने लगते हैं आप मालन लीजिए जो पिक्चर को हम PDF में कंबट करना चाते हैं वो यहापे शो नहीं हो रहा है तो इसके लिए हमारे पास एक ओप्शन है Import जिसके मदद से आप चाहें तो किसी भी फोल्डर को मैनुआली सिलेट कर सेकते हो या फिर स्टोरेज ड्राइब में से फ़र एकजमपल यहापे डेक्स्टॉप पे एक फोल्डर में कुछ पिक्चर से और मैं चाता हूँ उन सभी पिक्चर को PDF में कंबट करना तो हमें सिंपली क्लिक कर लेना है from a folder option पे and then destination path में से उस फोल्डर को सिलेट करते हुए add this folder to picture पे क्लिक कर लेना है अब आप यहापे देख सकते हैं उस फोल्डर पे जितने भी पिक्चर से वो यहापे शोहने लगे है ओके अब से आज मैं चाता हूँ इन चारो पिक्चर को एक PDF में कंबट करना तो इसके लिए यहापे आपको देखने को मिल जाएगा एक option select आपको सिंपली इस पे क्लिक कर लेना है और फिर चारो पिक्चर को आप एक एक करके सिलेट कर सकते हो कुछ इस तरह देन हमें यूस में लेना है print option का जिसके लिए आप चाहें तो इस icon पे क्लिक कर सकते हो या फिर आप shortcut की को यूस में ले सकते हो control plus P फिर आपके समने print to window open हो जाएगा कुछ इस तरह या पे सबसे पहले तो printer option में साथ को चूज कर लेना है Microsoft print to PDF option को फिर आप यहां से in service settings को अपने according चेंज भी कर सकते हो फिलाल मैं default ही रहने देता हूँ and finally print button पे क्लिक कर लेना है फिर आपको file name दे देना है जिस नाम से आप इसे safe करना चाते हो और फिर destination path को चूज करते हुए इसे safe कर लेना है ओके तो जैसे कि आप देख सकते हैं यह successfully एक PDF file में convert हो चुके है ओके अब अगर आप Windows 10 के अलावा Windows की किसी दूसरे version को यूज कर रहे हो फिर आप किस सरी किसे कर सकते हो चली वो देख लेत है इसके लिए आपको simply web browser को open कर लेना है and then picture को drag करते हुए और ब्रॉजर पे लेके आना है then आपको अपने keyboard में से एक साथ प्रेस करना है Ctrl प्लास P for print या फिर या से 3.पे क्लिक करते हुए आपको जाना है print option पे फिर destination के पास जो drop down menu है उसमे क्लिक करते हुए आपको चूज कर लेना है save as PDF option को and then पाकी settings को आपने according ट्विक करते हुए इसे save कर लेना है जैसे कि आप देख सकते हैं image successfully PDF file में convert हो चुके है लेकिन इसमें जो दिखका थे वो है आप एक single image को ही एक PDF file में convert कर सकते हो multiple images को नहीं अगर आप चाते हो multiple image file को एक single PDF file में convert करना और भो भी offline method को उसमें लेते हुए देना आपको इंडरेस 10 को ही उसमें लेना पड़ेगा या फिर आपको किसी और धाट पड़ी application का मदद लेना पड़ेगा अब चलिए हम अपने अंडरेट फोन को यूज में लेते हुए इसकम को करके देख लेते हैं इसके लिए आपके अंडरेट फोन पे office app इंस्टॉल होने चाहिए अगर नहीं है तो आप play store में से इससे इंस्टॉल कर लिजिए क्योंकि मैंने अलवड़ी इससे इंस्टॉल करके रखा है तो मैं office app को open कर लेता हूँ फिर आपको कुछ इस तरह का एक interface देखने को मिलेगा अब इस screen पे नीचे देखिए एक option actions इस पे क्लिक कर लेना है और फिर इस screen पे आपको option देखने को मिल जाएगा picture to pdf क्योंकि हम pictures को pdf आल में कर्णभट करने चाते हैं तो हमें इस पे tap कर लेना है देन हमारे समने आ जाएगा हमारे android phone पे store की हुई सारे pictures आपको simply आपके requirement के according pictures को select करते जाना है कुछ इस तरह उसके बाद आप इहाँ पे देखिए एक arrow icon साधी कितने pictures हमने select की है वो भी इहाँ पे show होने लगे हैं तो अगर आप ready हैं फिर इस arrow icon पे tap कर लीजिए उसके बाद इहाँ पे आपको बहुत से options से देखने को मिल जाएगा customization करने के लिए आप चाहें तो कर सकते हो फिलाल मैं रहने देता हूँ finally हमें done पे tap कर लेना है और आप देख सकते हैं सारे pictures एक PDF file में convert हो चुके है अब आप चाहें तो इस share button को use में लेते हुए इस PDF file को आप share भी कर सकते हो तो दोस्तों आपने देखा किस तरह सा हम हमड़े Android phone को use में लेते हुए picture को एक single PDF file में convert कर सकते हैं आप चलिए हम online method को भी एक बर देख लेते हैं process, PC and smartphone दुनों पर इसे हम हैं इसके लिए तो आपको सबसे पहले web browser को open कर लेना है फिर आपको visit करना है इस website पे नीचे वीडियो description पे मैं website लिंक छोड़ दूँगा जैसा आप directly इस page पे land कर सकते हो ओके उसके बाद सारे pictures को आप drag करते हुए यहाँ पे छोड़ दीजिए फिर आपको थोड़ा सा wait कर लेना है सारा files अपलोड होने तक ओके फाइल से successful ले अपलोड हो जाना के बाद आपको कुछ इस तरह का एक interface देखने को मिल जाएगा फिर आप चाहें तो यहाँ से settings को आप अपने requirement के हिसाब से adjust भी कर सकते हो then last step create PDF now इस पे click कर लेना है फाइल से fully convert हो जाना के बाद आप यहाँ से PDF फाइल को download कर लीजिए तो दोस्त आपने देखा किस तरह साम पिक्चर फाइल को PDF में convert कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल free में है यहाँ पर जो process मैंने आपको बताया है मेरे knowledge में यह आप तक की best options है इस कम को करने के लिए आप एक बाद try ज़रूर करें और नीचे कमेंट पे share ज़रूर करें अपका experience मैं उम्मीद करता हूँ के आपके लिए एर वीडियो बहुत हेल्फुल रहोगा और पसंद भी आयोगा अगर पसंद आया है तो प्लिज इस वीडियो को लाइक करना मत भुलिएगा और सथी सथ अपने दुस्तों के साथ भी share करना तकि बूफ इसका फैदा उड़ा सके अगर आप कमेंट में कोई भी सवाल या सुझावे तो आप मुझे नीचे कमेंट में जाका भी बता सकते हैं और इसी तरह helpful वीडियो के अपडेट के लिए आप में जाल को सब्सक्रेब कर सकते हैं तो चलिए फिर मिलते हैं एक दूसरे नहीं टेस्टिंग वीडियो के साथ पहल दें बाई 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 एंट टेक क्यार